कई बार ऐसा होता है कि आप प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं लेकिन प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही हैं, तो कई बार उसकी वजह बहुत ज़्यादा कोई सीरियस कंडीशन नहीं होती है, लेकिन ऐसा होता है कि बच्चेदानी पे फैट इकट्ठा हो जाता है, चर्बी जम जाती है वहाँ पे, तो इस वजह से इम्प्लांटेशन नहीं हो पाता है और फिर प्रेगनेंसी नहीं रुकती है। तो अगर आपके साथ कोई और दिक्कत नहीं तो आप एक बार ध्यान दीजिए कि आपको जो पेट का नीचे वाला हिस्सा है वो बाहर की तरफ तो नहीं निकल रहा है, और बाहर की तरफ निकल रहा वहाँ पे फैट इकट्ठा हो रहा है, आपको नज़र आएगा, इसका मतलब है कि वहाँ पे चर्बी जम रही है और इस वजह से आप प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही हैं। तो इसको सही करने के लिए आपको क्या-क्या करना चाहिए, और ये चीज़ें आप अगर मेडिकल ट्रीटमेंट कर रही हैं कि आप प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही, उसके साथ-साथ घर में भी ये चीज़ें आप कर सकती हैं। उसमें सबसे पहले तो आपको ये ध्यान देना है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा फैट इकट्ठा हो रहा है वहाँ पे, आप सबसे पहले ठंडा पानी पीना बंद कर दीजिए, आप गुनगुना पानी पीजिए। गुनगुना पानी पीने से ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छे से होगा शरीर में, और जब ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छे से होगा, गुनगुना पानी आप पियेंगी तो उससे धीरे-धीरे फैट वहाँ का हटने लगेगा। और उसके अलावा आप कैस्टर ऑयल की मसाज आप डेली करें। आप खाली पेट जिस टाइम रहें उस टाइम आप कैस्टर ऑयल की मसाज करिए, 10 से 15 मिनट तक मसाज करिए। उसके बाद आप चाहें तो किसी आप तौलिया ले लीजिए, टॉवेल ले लीजिए और उसको गर्म पानी में डाल के उसकी आप उसकी पट्टी रखें अपने पेट पे, उस तरह से सिकाई करें। और चाहें तो आप किसी हीटिंग पैड का यूज़ कर सकती हैं, उससे भी आप सिकाई कर सकती हैं। तो आपको पहले मसाज करनी है, फिर सिकाई करनी है, ऐसा आपको डेली करना है। उसके अलावा आप अजवाइन के पानी का सेवन करें। अजवाइन के पानी से बहुत जल्दी फैट बर्न होता है और जो भी एक्स्ट्रा फैट वहाँ पे इकट्ठा हो रहा है, चर्बी इकट्ठा हो रही है, वो धीरे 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 रिड्यूस हो जाएगी, वहाँ से हट जाएगी। तो इस चीज़ का आप ध्यान तो रखें, लेकिन उसके साथ ही साथ आपको कुछ परहेज़ भी करना है। जैसे कि जो मैदे वाली चीज़ें होती हैं वो आपको नहीं लेनी है, क्योंकि मैदा और उसके साथ ही साथ आपको शुगर, ये दोनों वाली चीज़ें नहीं लेनी है। ये दोनों चीज़ें फ़ैट बहुत जल्दी बनाती हैं और इसका नुकसान बहुत ज़्यादा होता है। और उसके साथ ही साथ आप अपनी डेली रूटीन में इस तरह से करें, जैसे कि आप मान लीजिए पराठा खाती हैं तो आप एकदम से नहीं छोड़ पा रही हैं, तो अगर आप उसको 2 चम्मच या 3 चम्मच तेल में बनाती थी तो आप उसको एक ही चम्मच में बनाइए। धीरे धीरे इस तरह से आप करिए। आप एकदम से नहीं छोड़ पा रही हैं तो धीरे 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 कम करें, तो उससे आपको फ़ायदा भी दिखेगा, आपको परेशानी भी कम से कम होगी। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आप ज़रूर करें। इसके साथ ही साथ आप वॉक ज़रूर करें। आप वॉक डेली आधे घंटे की वॉक ज़रूर करें। और अगर आप बहुत ज़्यादा वॉक नहीं कर पा रही हैं तो आप एक्सरसाइज करें घर में। अगर आप एक्सरसाइज भी बहुत नहीं कर पा रही हैं तो आप झाड़ू पोछा ज़रूर लगाएं। आप खुद से ही झाड़ू लगाइए बैठ करके, और बैठ करके ही पोछा लगाइए। ये बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज होती है पेट की, खास करके। इससे आपका जो पेट का जो आ, फैट है, पेट की जो चर्बी है, वो बहुत जल्दी गलने लगेगी, बहुत जल्दी वहाँ से हट जाएगी और आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा। और जब यूट्रस में चर्बी इकट्ठा होने लगती है तो कई सारी परेशानियाँ हो जाती हैं, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा फैट इकट्ठा होने लगता है वहाँ ब्लड सर्कुलेशन सही से नहीं हो पाता, तो फिर वहाँ पे जो यूट्रस है वो सही से वर्क नहीं कर पाता है, तो फिर वहाँ की मांसपेशियाँ बहुत कमज़ोर हो जाती हैं। फिर ऐसे में आपको पेट दर्द हो सकता है, पीरियड गड़बड़ हो सकता है, आपको गैस की प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकती है, आपको अपच की प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकती है, तो ये सभी समस्याएँ हो सकती हैं। लेकिन जो जो चीज़ें मैंने बताई हैं उसको अगर आप करेंगी तो आपको फ़ायदा बहुत जल्दी दिखेगा और आपकी जो वहाँ पे चर्बी इकट्ठा हो गई वो सही हो जाएगी।